नमस्कार। आज हम इलेक्ट्रोस्टैटिक में जिस सिद्धांत का अनेक बार प्रयोग किए, उस सिद्धांत को विस्तार से समझने का प्रयास करते हैं और ये सिद्धांत है Coulomb's law. हम अपने इलेवेंथ, ट्वेल्थ सभी क्लासेज में जहाँ से फिजिक्स का अध्ययन प्रारंभ हुआ, हमने इंटरेक्शन प्रोसेस को समझा है। अन्योन्य क्रिया क्या होती है और प्रकृति के अंदर किस प्रकार के इंटरेक्शन हैं। अगर हम फंडामेंटल इंटरेक्शन की बात करें तो फंडामेंटल इंटरेक्शन में जो इंटरेक्शन, जो अन्योन्य क्रियाएँ, मूल अन्योन्य क्रियाएँ जो शामिल हैं, वह है gravitational interaction, electromagnetic interaction, nuclear interaction और वीक इंटरेक्शन। ये चार प्रकार के इंटरेक्शन को हमने फंडामेंटल इंटरेक्शन में माना है और इन चारों फंडामेंटल इंटरेक्शन से हमारे प्रकृति में पाए जाने वाले मूल बलों की विवेचना की जाती है। मूल बल चाहे ग्रेविटेशनल फोर्स हो, चाहे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स हो, चाहे न्यूक्लियर फोर्स हो। और फिर इन चारों इंटरेक्शन के आधार पर, चारों फंडामेंटल फोर्स के आधार पर जो थ्योरी जिस पर अभी भी काम चल रहा है, वह थ्योरी ग्रैंड यूनिफिकेशन कहलाती है। हम आज चूँकि इलेक्ट्रोस्टैटिक डिस्कस कर रहे हैं तो हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरेक्शन पर विचार करते हैं और इस की जो स्टडी है वो Coulomb के नियम के द्वारा की जाती है। Coulomb का नियम क्या कहता है? यदि निर्वात में स्थित, दोनों बातों पर ध्यान दें, निर्वात में और स्थित के साथ विराम अवस्था, विराम अवस्था में बिंदु आवेशों के मध्य अन्योन्य क्रिया के परिणाम स्वरूप विराम अवस्था में दो विद्युत आवेश एक दूसरे को आकर्षित और प्रतिकर्षित, दोनों के बीच में अट्रैक्शन फोर्स हो सकता है, दोनों के बीच में रिपल्सन फोर्स हो सकता है, इस प्रकार का होता है। यह सारी बात हमको Coulomb के नियम से मिलती है। जो दोनों बात हैं वो हमको याद रखनी है। क्या कहते हैं? निर्वात में स्थित और विराम अवस्था, यानी चार्ज जो है वो रेस्ट पर होना चाहिए। ये इस Coulomb के नियम की मुख्य विवेचना है। यदि उन दोनों के बीच में आकर्षण और प्रतिकर्षण बल है तो हम इसको किस प्रकार से समझ सकते हैं। यह बल जो भी बिंदु आवेश हैं उनके जो भी मैग्नीट्यूड है उसके प्रोपोर्शनल होगा और उनकी मध्य की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होगा। अतः दो बिंदु आवेश Q1 व Q2 पर यदि उनके परस्पर दूरी R2 minus R1 magnitude स्थित है तो आकर्षण और प्रतिकर्षण बल को हम किस प्रकार से लिखेंगे, जैसा अभी समझाया, F is proportional to Q1 Q2, दोनों आवेश के गुणनफल के समानुपाती। F is inversely proportional to R2 minus R1 magnitude square, दोनों के मध्य की जो दूरी बन रही है उस दूरी के वर्ग के। हम इन दोनों स्टेटमेंट को मिला रहे हैं और मिला करके लिखते हैं F is equals to K Q one Q two by R two minus R one whole square. K constant है जिसका मान नाइन इंटू टेन की पावर नाइन होता है और इसको हम one upon four pi epsilon naught से दर्शाते हैं। एप्सिलॉन not permittivity कहलाती है, विद्युतशीलता कहलाती है। डायग्राम देखिएगा, मैंने Q1 और Q2 दो आवेश दिखाए हैं। दोनों आवेश के मध्य की दूरी R1 और R2 है और उनके मध्य की जो दूरी है वह R2 minus R one दिखाई गई है। दोनों बिंदु आवेश के मध्य जो भी बल है वह बिंदु आवेश को मिलाने वाली रेखा के अनुदिश होगा। उसकी जो दिशा है वो इस प्रकार से होगी। Q1 आवेश द्वारा बिंदु आवेश Q2 पर लगने वाला स्थिर वैद्युत बल, जिसको मैं F12 कह रहा हूं, किसके कारण है? Q1 के द्वारा। किस पे लग रहा है? Q2 के द्वारा, तो हम उसको F12 कह रहे हैं। तथा दोनों आवेश के मध्य की जो दूरी है वो R21 है, तो R21 को हमने vector R2 minus R one कहा है। तब F12 का जो बल है वह R2 minus R one के अनुदिश होगा, यानी उसकी जो दिशा है वो R2 minus R one के अलोंग होगी। यदि R21 के अनुदिश एकांक सदिश are to one है, स्मॉल are to one है, तो हम इस Coulomb बल के नियमानुसार फोर्स का जो समीकरण है लिख सकते हैं F one two two is equals to K Q one Q two by R two one magnitude square unit vector R two one. इस प्रकार का गणितीय संबंध हम Coulomb के नियम से लिख सकते हैं। यदि दोनों बिंदु आवेश, दोनों बिंदु आवेश यानी कि दोनों आवेश Q1 Q1 और Q2, मान लीजिए दोनों धनात्मक हैं अथवा दोनों ऋणात्मक हैं, तो हम जानते हैं कि उस केस में जो बल लगेगा वह रिपल्सिव फोर्स होगा, प्रतिकर्षण बल होगा, और F12 की जो डायरेक्शन होगी वो R21 के अनुदिश होगी। परंतु यदि Q1 और Q2 की पोलरिटी दोनों धनात्मक दोनों ऋणात्मक होने के बजाय एक धनात्मक एक ऋणात्मक एक ऋणात्मक दूसरा धनात्मक इस प्रकार की हो, विपरीत प्रकृति हो, तो उनके मध्य में जो बल लगेगा वह आकर्षण प्रकृति का होगा। और इस केस में F12 का जो मान होगा और उसकी जो दिशा होगी वो पहले वाले बल से विपरीत होगी। इसके कारण से मैंने इस डायरेक्शन को माइनस are to one से लिखा है। इस समीकरण में k बराबर one upon four pi epsilon naught है, जिसका मान नाइन इंटू टेन की पावर नाइन है। हमें ध्यान रहे, फिर मैं दोबारा लिख रहा हूँ कि Coulomb का जो नियम है वह निर्वात और बिंदुवत स्थिर आवेशों के लिए ही पूर्णतः यथार्थ है। साथ ही जो वास्तविकता है वह क्या है, आवेशित वस्तुओं में आवेश <coughs> का डिस्ट्रीब्यूशन होता है और आवेश स्थिर भी नहीं होते, आवेश कभी स्थिर भी नहीं होगा। अतः यह Coulomb के नियम की सीमा भी है, जिनसे इस प्रकार के जो फोर्सेज हैं वो इतने सरल नहीं होते जिस प्रकार की हम बात कर रहे हैं। आवेशों के मध्य यदि हम कोई दूसरा माध्यम प्रयुक्त करें, ये सारा अध्ययन जो मैं अभी संकेत कर रहा हूँ, हम अपने पाठ्यक्रम की द्वितीय इकाई में बहुत जल्दी इसको विस्तार से अध्ययन करने वाले हैं। मान लीजिए हमने कोई परावैद्युत डाइलेक्ट्रिक मीडियम इसमें रखा, तो डाइलेक्ट्रिक मीडियम रखने के कारण क्या होगा, इसके विद्युत क्षेत्र के कारण जो पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज हैं वो एक दूसरे के सापेक्ष डिस्प्लेस हो जाएँगे, विस्थापित हो जाएँगे। और इनके विस्थापन होने की घटना जो माध्यम की उपस्थिति में हुई है, हम इसको इलेक्ट्रिक पोलराइजेशन कहेंगे। ये सारी बातें हम विस्तार से यूनिट सेकंड में करने वाले हैं। और इन विस्थापित आवेशों के कारण एक विद्युत क्षेत्र और उत्पन्न हो जाएगा। अतः दिए गए आवेशों के मध्य जो भी आवेश का क्षेत्र का मान है, वह मान अब जब हम परावैद्युत माध्यम रख देंगे दे दोनों आवेशों के मध्य में कोई यदि मीडियम रखेंगे तो निश्चित रूप से जो क्षेत्र है वह परिवर्तित हो जाएगा, उसके मान में बदलाव आएगा। अतः ये जरूरी है कि अन्योन्य क्रिया के लिए इन आवेशों के साथ माध्यम में स्थित आवेशों के क्षेत्र को भी हम शामिल करें, क्योंकि उससे परिणामी क्षेत्र हमको मिल पाएगा। तो इस केस में हम लिख सकते हैं Coulomb बल का मान F बराबर K Q one Q two upon four pi epsilon naught epsilon R R two one square unit vector R two one R. स्पष्ट है कि माध्यम की उपस्थिति में आवेशों के मध्य जो परिणामी बल लग रहा है, इस समीकरण से हम देख सकते हैं आवेशों के मध्य जो परिणामी बल लग रहा है, अब यदि आपने कोई माध्यम रखा है तो इस आवेशों के मध्य लगने वाले निर्वात में जो बल लग रहा था उस बल का मान एप्सिलॉन आर से एप्सिलॉन आर गुना से कम हो जाता है। Epsilon R relativity relative permittivity कहलाती है, epsilon R is relative permittivity कहलाती है, जिसको हम आपेक्षिक विद्युतशीलता कहते हैं, और इसको हम डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट परावैद्युत परावैद्युतांक भी कह सकते हैं। इस प्रकार का विशेष अध्ययन हम इकाई दो में करने वाले हैं। जैसे कि कोई समांतर प्लेट संधारित्र हैं, उनके मध्य में मान लीजिए परावैद्युत माध्यम रख दिया तो किस प्रकार से डाइलेक्ट्रिक पोलराइजेशन की घटना होगी, वहाँ पर इसका अध्ययन करेंगे। ध्यान रहे दूरी की भी जो Coulomb के नियम में जो दोनों आवेश हैं उनके मध्य में दूरी की भी एक सीमा है, अधिकतम कितनी होगी पता नहीं, लेकिन न्यूनतम दूरी निश्चित रूप से फर्मी ऑर्डर से कम नहीं हो सकती, क्योंकि उस केस में जो बल है वो Coulomb का नियम लागू नहीं होता है, बल्कि नाभिकीय बल लागू होने लगेंगे। धन्यवाद।